हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राधे कृष्णा। I hope आप सभी अच्छे होंगे, सेफ होंगे, स्वस्थ होंगे और प्रोटेक्टेड होंगे और नाम जप आप ज़रूर से कर रहे होंगे फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं आज आपके स्पिरिट गाइड्स का आपके लिए क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है, क्या ब्लेसिंग्स हैं, देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताइए मेरे व्यूअर्स के स्पिरिट गाइड्स आज उन्हें क्या मैसेज, क्या गाइडेंस, क्या ब्लेसिंग देना चाहते हैं। Please universe please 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 बताइए। वाह, देखिए यहाँ पे सबसे पहला ही कार्ड आज यहाँ पे यूनिवर्स श्री हरि विष्णु जी का आया है। तो यूनिवर्स से हमने पूछा था आपके स्पिरिट गाइड्स का क्या मैसेज है और यहाँ यूनिवर्स के रूप में आपके सामने यहाँ पे श्री हरि विष्णु जी ही आ चुके हैं। तो जब श्री हरि विष्णु जी आए हैं यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपकी डिविनिटी बढ़ रही है, आपका आपका जो है ना अंदर की शक्ति जो है वो बढ़ रही है, आपका ऑरा बहुत पॉजिटिव हो रहा है। आप जो नाम जप कर रहे हैं, नाम जप के प्रभाव से यहाँ पे आपके आसपास का जो एरिया है ना, जो जहाँ पे भी आप रहते हैं वहाँ पे जो भी लोग आपके आसपास के लोग हैं वो हील हो रहे हैं, उनकी पॉजिटिविटी बढ़ रही है। हो सकता है उनकी अवेकनिंग भी ट्रिगर हो रही हो, है ना। ज़रूरी नहीं है कि अवेकनिंग ट्विन फ्लेम जर्नी में हो अभी तभी हो, अवेकनिंग यहाँ पे सभी की चल रही होती है। बट यहाँ पे आप जर आप लाइफ के किस फेज़ में हैं, आपने कितना काम अपने ऊपर किया है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका ट्रिगर होता है। ओके, तो यहाँ पे डेफिनेटली आपका ऑरा बहुत पॉजिटिव हो रहा है, आपकी डिविनिटी बढ़ रही है और साथ में यहाँ पे आपके चारों तरफ यहाँ पे एंजल एंजल्स हैं, आपके चारों तरफ यहाँ पे डिवाइन एनर्जीज है, यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा है। और साथ में आपकी लाइफ में happiness, growth, abundance, prosperity, peace आ रहा है। ठीक है, जो आप पीस बहुत लंबे समय से, जिस समय का आप इंतज़ार कर रहे थे ना, वो समय यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि वो समय यहाँ पे बहुत नज़दीक है और बहुत जल्दी ही आप कुछ ना कुछ ऐसा अचीव करने वाले हैं अपनी लाइफ में जो काफ़ी लंबे समय से आप या हो सकता है इन अनकॉन्शियसली मैनिफेस्ट कर रहे थे। ओके, और साथ में यहाँ पे आपका डेफिन यहाँ पे आपका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है। आप और मुझे ये भी इंट्यूशन आ रहा है कि कुछ व्यूअर्स को यहाँ पे अपने हार्ट चक्रा पर काम करने की ज़रूरत है। आप हार्ट चक्रा पर मेडिटेशन कीजिए और मैंने अभी ट्रिपल टू देखा है, तो आप जो हार्ट चक्रा का बीज मंत्र है यम, उसका आप चैंटिंग कीजिए। ओके, एटलीस्ट आप टेन मिनट्स डेली कीजिए। ओके, यहाँ पे अगर आप कर रहे हैं तो यहाँ पे वो आपका वर्क कर रहा है, आपका हार्ट चक्रा हील हो रहा है। और जब हार्ट चक्रा हील होता है तो यहाँ पे आप डिवाइन एनर्जीज से कनेक्ट होते हैं, आप हायर एनर्जीज से कनेक्ट होते हैं। और यही रीज़न है कि आप अपनी लाइफ में पीस को, आप अपनी अपनी जो विश है उसको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ओके, और साथ में यहाँ पे आप जो भी व्यूअर्स अपने अपने फैमिली के, अपने लव्ड वंस की प्रोटेक्शन के लिए, उनकी वेलबींग के लिए आप परेशान थे, तो यहाँ पे आपको आपके स्पिरिट गाइड्स कहना चाहते हैं कि आपके लव्ड वंस पूरी तरीके से सुरक्षित हैं, पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड हैं। आपके स्पिरिट गाइड्स आपके लव्ड वंस को, आप जिनके लिए भी अगर आपके मन में इस वक्त जो भी पर्सन है उनके लिए आप देख रहे हैं तो वो पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड है। और उसके बाद मत्स्य, देखिए यहाँ पे अगेन ये श्री हरि विष्णु जी का ही अवतार है। आप अपनी लाइफ में डिवाइन एनर्जी से कनेक्ट हो रहे हैं, हायर एनर्जी से कनेक्ट हो रहे हैं, यूनिवर्स की एनर्जी से कनेक्ट हो रहे हैं और उससे क्या हो रहा है कि आप अपनी लाइफ में पीस मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ओके, आप अपनी विश फुलफिलमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे प्रोटेक्शन का मैसेज भी आ गया है अगेन यहाँ पे प्रोटेक्शन अगेंस्ट नेचुरल डिसास्टर्स, तो आप और आपके लव्ड वंस पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड हैं। आप और साथ में आपको यहाँ पे आपको डिवाइन एनर्जीज ने प्रोटेक्ट किया हुआ है। ओके, और जो भी व्यूअर्स, मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो श्री हरि विष्णु जी का कोई भी मंत्र जाप करते हैं, चैंटिंग करते हैं, उनसे कनेक्ट होते हैं, आप उनके किसी भी अवतार से कनेक्ट होते हैं। और मुझे अभी इंट्यूशन नरसिम्हा जी का आया है, तो यहाँ पे अगर आप नरसिम्हा जी का बीज मंत्र कर रहे हैं या मारक मंत्र आप कर रहे हैं नरसिम्हा जी का, तो वो आपके लिए वर्क कर रहा है। और अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए गाइडेंस है कि आपको अपनी लाइफ में यहाँ पे आपके विश को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ओके, और अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो आप अपने आप को, अपने काउंटर पार्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको अब मारक मंत्र नरसिम्हा जी का यूज़ करना चाहिए, उसका नाम जप करना चाहिए। ओके, ये एक बहुत वार्निंग जैसा मैसेज मुझे फील हो रहा है। और देखिए यहाँ पे राधा रानी, जब राधा माँ आई हैं सुप्रीम गॉडेस, तो यहाँ पे डेफिनेटली आप अपने विश फुलफिलमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। डेफिनेटली आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ रही है। ओके, और ये आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कहना चाहते हैं कि आपको अपनी, अपने गोल पर फोकस रहना है। ओके, आपको अपने, अगर आपका माइंड यहाँ पे इल्यूजन्स क्रिएट कर रहा है, आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखा रहा है जो रियल में है ही नहीं, ओके, आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये कैसे हो सकता है, बट आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कहना चाहते हैं कि आपको उन चीज़ों पर फोकस नहीं करके आपको अपने मेन गोल पर फोकस करना है, जिस पर्पस से आपने भक्ति के मार्ग पर चलना शुरू किया है, नाम जप करना शुरू किया है, आप अपना इनर वर्क कर रहे हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, डिवाइन से कनेक्ट हो रहे हैं, उस मेन गोल को याद रखना है और उस गोल की तरफ फोकस करते हुए आपको आगे बढ़ते चले जाना है। ओके, किसी भी इल्यूजन में आपको पड़ना नहीं है। और ये इल्यूजन जो आपको क्रिएट किया जा रहा है ना, उसके लिए, उसको ख़त्म करने के लिए ही यहाँ पे आपको नरसिम्हा जी का मारक मंत्र करना है। ओके, आप उसका चैंट ज़रूर कीजिए, जितना हो सके एक माला तो ज़रूर कीजिए। ओके, और साथ में जब यहाँ राधा माँ आई हैं, तो जब श्री राधा माँ आई हैं तो श्री हरि सॉरी श्री कृष्णा जी की भी ब्लेसिंग्स यहाँ पे आपके साथ हैं। आप डिवाइन यूनियन की तरफ आप बढ़ रहे हैं और साथ में यहाँ पे आपको ये कहा जा रहा है कि आपको इस वक्त अपने ट्रस्ट पर, अपने विश्वास पर, अपने ड्रीम पर, अपने गोल पर, अपने हायर गोल पर, अपने हायर पर्पस पर यहाँ पे आपको विश्वास रखने की ज़रूरत है। ओके, अपने ट्रू लव पर, अगर आप अपने लव कनेक्शन के लिए देख रहे हैं तो आपको यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड्स कहना चाहते हैं कि अपने ट्रू लव पर यहाँ पे ट्रस्ट रखिए। ओके, आपका विश्वास, आपने बहुत पेशेंस बनाए रखा है, लेकिन ये पेशेंस जो है अब यहाँ पे वर्क करने वाला है। ओके, आपकी जो डिज़ायर है, आपकी जो मैनिफेस्टेशन है, जो हार्डवर्क आपने अपने ऊपर किया है वो यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। ओके, और साथ में यहाँ पे कार्मिक भी रिलीज़ हो रहे हैं। कार्मिक यहाँ पे आप अगर आप अपने काउंटर पार्ट के लिए देख रहे हैं, आप स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, आप स्पिरिचुअल आप डिवाइन जर्नी में हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो यहाँ पे आपके पर्सन के भी कार्मिक रिलीज़ प्रोसेस चल रहा है। हो सकता है आपके भी यहाँ पे कार, कार्मिक रिलीज़ हो रहे हों। यहाँ पे मतलब कार्मिक रिलीज़ मीन्स यहाँ पे कि आपकी लाइफ से ऐसे लोग जा रहे हों जो अब आपकी लाइफ में आगे सर्व नहीं करने वाले हैं, जिनके साथ आपका कार्मिक कनेक्शन जो है वो ख़त्म हो चुका है, आपका कर्मा जो है उनके साथ रिलीज़ हो चुका है। ओके, ये पर्सन भी हो सकते हैं, कोई सिचुएशन भी हो सकती है या कोई जॉब भी हो सकती है। ओके, आपको उसमें परेशान नहीं होना है, जो जा रहा है उसे जाने दीजिए और गो विद the flow की एनर्जी में रहिए। सरेंडर करके रखिए, ईश्वर पर विश्वास रखिए, अपने ट्रू लव पर, अपनी विश पर और ख़ुद के ड्रीम पर विश्वास रखिए। जिस फेथ के साथ आपने इस पाथ पर चलना शुरू किया है उस पर विश्वास रखिए। ओके, आप यहाँ पे ज़रूर, आपको यहाँ पे विक्ट्री मिल रही है। आप यहाँ पे जिस भी पर्पज़ से आप इस रीडिंग में आए हैं आपको विक्ट्री मिल रही है, आपको जीत निश्चित तौर पर मिल रही है। ओके, और साथ में यहाँ पे आपके डिवोशन की जीत हो रही है, आपका डिवोशन यहाँ पे बढ़ रहा है, आपका ईश्वर के प्रति, ईश्वर के प्रति प्रेम जो है वो बढ़ रहा है। ओके, आप और यही रीज़न है कि आप अपने डिवाइन यूनियन की तरफ बढ़ रहे हैं, आप अपने काउंटर पार्ट से यूनियन की तरफ बढ़ रहे हैं। आप जर्नी के जिस भी फेज़ में है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका यूनियन बहुत जल्दी मुझे फील हो रहा है कि आप अपने यूनियन की तरफ ही बढ़ रहे हैं। और डेफिनेटली बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे भी हैं जो यहाँ पे ट्विन फ्लेम जर्नी में है, शिव शक्ति की जर्नी में है, क्योंकि यहाँ पे राधा माँ का आना, तो जब राधा माँ हैं तो यहाँ पे श्री कृष्णा जी भी हैं, और जब राधा कृष्णा जी हैं तो डेफिनेटली ट्विन फ्लेम्स की भी एनर्जी मुझे फील हो रही है। ओके, और उसके बाद यहाँ पे Lord Kapila, the knower of matter and spirit, तो यहाँ पे आप यहाँ पे अपने सोल पर्पस की तरफ बढ़ रहे हैं। ओके, आपको अगर अपना सोल पर्पस अभी तक नहीं मिला है तो सोल पर्पस आपको मिलने वाला है, या आप ऑलरेडी सोल पर्पस कर रहे हैं तो आप अपने सोल पर्पस में बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं, आप एक मास्टर हीलर बनने वाले हैं। मास्टर हीलर आप ऑलरेडी हैं। ओके, आप लोगों को गाइड कर रहे हैं, हील कर रहे हैं अपने ट्रू वर्ड से, अपने डिवोशन से, अपने पॉजिटिविटी से, अपने मोटिवेशनल वर्ड्स से, अपनी पॉजिटिविटी, अपनी पॉजिटिव वाइब्रेशन से ऑलरेडी आप हील कर रहे हैं। ओके, और यही चीज़ यहाँ पे आपको भी यहाँ पे एनलाइटमेंट की तरफ लेकर जा रही है, आपको यहाँ पे एक ऐसे एक ऐसे पाथ पर लेकर जा रही है जहाँ पे आप मास्टर हीलर बनेंगे, जहाँ पे आप मास कम्युनिटी को हील करेंगे, गाइड करेंगे, नॉलेज देंगे। ओके, हो सकता है आप ऑलरेडी इस इस पाथ पर हो, आप ऑलरेडी किसी भी ना किसी ना किसी तरीके से लोगों को हील कर रहे हो। ओके, किसी भी तरीके से हो सकता है आप हीलर हो सकते हैं, आप reiki master, pranic healer, tarot reader हो सकते हैं, टीचर हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं, या कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा प्रोफेशन जो दूसरों को हील करता है, दूसरों को मोटिवेट करता है, गाइड करता है, उस पाथ पर आप ऑलरेडी हैं, या आपको बहुत जल्दी ये पाथ आप, आपको यहाँ पे उसके लिए गाइडेंस मिलने वाली है, ओके। और आपको यहाँ पे मुझे ये भी मैसेज मिल रहा है कि आपको ड्रीम्स के थ्रू यहाँ पे गाइड किया जा रहा है, या बहुत जल्दी आपको कुछ ऐसे ड्रीम्स यहाँ पे आएंगे जो आपको आगे के पाथ के लिए गाइड करेंगे, ओके। उस पर आपको फोकस करना है। अगर आप यहाँ पे अपने ड्रीम्स नहीं याद रख पाते हैं तो आप सरस्वती माँ का कोई भी मंत्र आप ले लीजिए, उसे चैन करके सोइए। रात को सोने के पहले आप सरस्वती माँ का कोई भी मंत्र है वो सुन सकते हैं, और अगर आप चैन कर पाते हैं तो वो अच्छा होगा। उसका एक माला नाम जप ज़रूर करके सोएं और सरस्वती माँ को प्रार्थना करके सोएं कि आप जो भी ड्रीम्स आपको आते हैं वो याद रहें। आप कॉन्शियस होके उन पर, ताकि आपको याद इसलिए रहें ताकि आप समझ पाएँ कि आप अपने लाइफ के किस गाइडेंस, जिस गाइडेंस की आपको ज़रूरत है वो गाइडेंस आप समझ पाएँ, ओके। उसके लिए आप यहाँ पे सरस्वती माँ से प्रार्थना ज़रूर कीजिए। और यहाँ पे आप यहाँ पे बहुत जल्दी कुछ ना कुछ ऐसा मटेरियल वर्ल्ड में तो आप ग्रो करने ही वाले हैं, लेकिन आप स्पिरिचुअल वर्ल्ड में भी बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं। ग्रो इन द सेंस कि आपका लेवल इंक्रीज़ होने वाला है, ओके। यहाँ पे आप दूसरों को जो अभी तक जो कर रहे थे, अभी तक आप बहुत छोटे लेवल पर हो सकता है कर रहे थे, लेकिन अभी आप कुछ बड़े लेवल पर आप करने वाले हैं, ओके। और जब मैंने ऐसा कहा है तो मैंने ट्रिपल वन इलेवन इलेवन देखा है, तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में ये फेज़ आ रहा है। और उसके बाद गरुड़ जी, तो जब गरुड़ जी आए हैं, जब गरुड़ जी तभी आते हैं जब आपकी लाइफ से सभी नेगेटिविटी यहाँ पे ख़त्म हो रही होती है, सभी एल्यूजन्स आपके ख़त्म हो रहे होते हैं, हर तरह की नकारात्मकता को यहाँ पे दूर किया जा रहा होता है, कार्मिक रिलीज़ किए जा रहे हैं यहाँ पे, और साथ में आपका थ्रोट चक्रा भी हील हो रहा है, ओके। आपका आपके काउंटर पार्ट का थ्रोट चक्रा, हार्ट चक्रा यहाँ पे हील हो रहा है। और मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके पर्सन यहाँ पे स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, स्पिरिचुअल पाथ को फॉलो कर रहे हैं, और इस स्पिरिचुअल कनेक्शन को भी अब वो फील कर पा रहे हैं, ओके। फील इस तरीके से कर पा रहे हैं कि उन्हें समझ में आ रहा है कि थ्री डी में जो उनके साथ में लोग हैं, जो कार्मिक हैं, और कार्मिक और डिवाइन फेमिनाइन, अगर आप डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं तो जो कार्मिक हैं उनके साथ और जो डिवाइन फेमिनाइन है, आप दोनों में क्या डिफरेंस है और क्या आपने उनके लिए किया और क्या कुछ चीज़ें उनके सामने इस तरीके की आई हैं कार्मिक की जो उन्हें अनएक्सपेक्टेड थी, ओके। और जब ये चीज़ें रिवील हो रही हैं उनके सामने, यूनिवर्स के द्वारा रिवील की जा रही हैं, उन्हें ऐसे सिचुएशंस में डाला जा रहा है आपके पर्सन को, आपके काउंटर पार्ट को, कि वो समझ पाएँ कि एक्चुअल में रियलिटी क्या है, ओके। रियलिटी को समझ पाएँ, इस कनेक्शन की रियलिटी को समझ पाएँ, क्यों उन्हें इस जर्नी, ये जर्नी दी गई, क्यों आप दोनों को मिलाया गया, क्या पर्पस था, सभी चीज़ें उनको समझाई जा रही हैं और सभी चीज़ें क्लैरिटी दी जा रही है। और एक इंट्यूशन मुझे ये भी आ रहा है कि आपको अपने यूनियन को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। यहाँ पे आप गरुड़ जी, नरसिम्हा जी का मारक मंत्र ज़रूर कीजिए। अपनी भक्ति को, अपने यूनियन को, अपने डिवाइन अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए। ओके, यहाँ पे आप अपनी, आप जर्नी के जिस भी फ़ेज़ में है या आप इस वीडियो तक जिस भी पर्पज़ से व्यूअर्स आए हैं, जो भी इंटेंशन से आए हैं, जो भी आपकी विश है, उसे प्रोटेक्शन ज़रूर दीजिए। और आप बजरंग बाण और दुर्गा कवच जो आप कर रहे हैं ऑलरेडी वो करते रहिए, या आप जो भी प्रोटेक्शन के लिए कर रहे हैं वो करते रहिए, लेकिन उसके साथ अब आप नरसिम्हा जी का मारक मंत्र भी करना शुरू कीजिए। ओके, मारक मंत्र करने से क्या होगा कि जो भी कार्मिक एनर्जीज़ यहाँ पे आपको डीमोटिवेट करने की कोशिश कर रही है या आपको again and and again low energies में लेके जाने की कोशिश कर रही हैं, तो वो ख़त्म होंगी। ओके, एनर्जी वाइज ख़त्म होंगी। यहाँ पे आपको उन्हें ख़त्म नहीं करना है फिजिकल में ना, एनर्जी वाइज उन्हें ख़त्म करना है। और एनर्जी वाइज यहाँ पे आप नरसिम्हा जी के मारक मंत्र से आप ख़त्म कर सकते हैं, जो मैं फ्रीक्वेंटली कम्युनिटी में डालती रहती हूँ, मैं आज भी डाल दूँगी, आप उसे ज़रूर कीजिए। और जब आप ऐसा करेंगे, आप इंटेंशन के साथ कीजिए कि आपके अंदर, आपके सामने जो भी इल्यूजन्स क्रिएट किए जा रहे हैं नेगेटिविटी के द्वारा, वो सभी इल्यूजन्स ख़त्म हो, आपको और आपके काउंटर पार्ट को इस एनर्जी से बाहर निकालें और जो भी कार्मिक एनर्जीज़ हैं वो रिलीज़ हो, वो ख़त्म हो। जो भी डेविल एनर्जीज़ हैं जो आपके किसी भी एरिया में आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, उसे ख़त्म करना है। ओके, उसे ख़त्म करने के इंटेंशन से आपको नरसिम्हा जी का मारक मंत्र करना है। ओके, तो फ्रेंड्स ये थी आज के लिए आपकी, आपके स्पिरिट गाइड्स की बहुत ही प्यारी सी रीडिंग। आई होप आपको अच्छी लगी हो। तो प्लीज़ कमेंट में आके ज़रूर बताइएगा कि रीडिंग आपको कैसे लगी, और अपना ध्यान ज़रूर रखिए। ओके, जब आप अपना ध्यान रखेंगे तभी आप अपना बाकी चीज़ें आप कर पाएंगे। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में ऐसी ही प्यारी ब्लेसिंग्स के साथ आपके स्पिरिट गाइड्स की। And thank you so much, thank you, thank you, thank you आपके इतने प्यारे सपोर्ट, इतने प्यारी ब्लेसिंग्स के लिए। गॉड ब्लेस यू. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। जय श्री कृष्णा, जय माँ काली, राधे राधे।